हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Complete Solution में। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग सवाल कर रहे थे कि मेरा उनचास है, मेरा पचास है, मेरा साठ प्लस है, क्या चांस यहाँ पे बन रहा है क्या? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगा। और यहाँ पे एक और मैं बात आपको बता देना चाहता हूँ कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, व्यक्तिगत राय है, कोई भी डिसाइड नहीं कर सकता है यहाँ पे, इवन कोई भी नहीं कि आपका Cutoff कितना जाएगा, ये रेलवे डिसाइड करती है। फिर भी अपने अनुभव के आधार पर यहाँ पे मैं आपको आपके कमेंट का जवाब देने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे इन्होंने सवाल किया है कि मेरा उनचास बन रहा है ओ बी सी से बिलासपुर जोन, ठीक है। तो बिलासपुर जोन में समझिए वैकेंसी कितनी थी, एक हज़ार एक सौ उनसठ वैकेंसी थी अप्रोक्स यहाँ पे एक हज़ार एक सौ उनसठ के करीब में। और यहाँ पे अगर फिजिकल में तीन गुना लेता है तो तीन से चार हज़ार लोगों को यहाँ पे फिजिकल में बुलाया जा सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका चांस बन रहा है, आप सेफ है। यहाँ पे आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, आपका यहाँ पे अगर उनचास बन रहा है तो। अब चलिए आगे बढ़ रहे हैं। अगला सवाल अगला सवाल दोस्तों इन्होंने पूछा है कि विजय कुमार जी ने पूछा है कि I am S T my score forty three Chennai, any chance? तो दोस्तों यहाँ पे समझिए चेन्नई में जो था वहाँ पे आपको वैकेंसी थी दो हज़ार नौ सौ उनासी, कितनी थी दो हज़ार नौ सौ उनासी, और यहाँ पे आपको आठ से नौ हज़ार आपको फिजिकल में बुलाया जा सकता है। तो इस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर अगर आप एस टी से तो यहाँ पे आप सेफ हैं, आप फोर्टी थ्री में फिजिकल की तैयारी शुरू करते हैं तो ठीक है, फिजिकल में आप तैयारी शुरू कर सकते हैं। बट यहाँ पे चांसेस थोड़ा इसलिए कम बना है दोस्तों, पैंतालीस अगर होता है यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन होकर के आपका पैंतालीस प्लस हो जाता है तो ज़्यादा सेफ आप हो जाते हैं। तो चलिए अब हार्ड शिफ्ट अगर होता है आपका तो यहाँ पे थोड़ा बढ़ जाता है तो आपको मदद मिल जाएगी। अब यहाँ आगे बढ़ते हैं, आगे O B C category Patna board fifty. अब देखिए पटना का क्या होता है कि पटना में बहुत सारे लोग यहाँ पे प्रिपरेशन करते हैं, लेकिन कुछ लोग यू पी साइड में भी चले जाते हैं, इसलिए यहाँ पे मॉडरेट रहता है आपका, जो आपका Cutoff रहता है मॉडरेट रहता है। तो आप ओ बी सी से हैं, पटना में फिफ्टी प्लस है आपका, तो आप फिजिकल की तैयारी कीजिए। रविकांत कुमार जी ने पूछा है तो आप फिजिकल की तैयारी कीजिए, आप सेफ हैं, आप डरिए नहीं। अभी अभी नॉर्मलाइजेशन वगैरह होगा तो बहुत सारे प्रोसेस होंगे यहाँ पे। अब नीचे में देखिए इकतालीस पटना ओ बी सी, इकतालीस आया है इनका दोस्तों, ओ बी सी से है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे उतना तो मैं नहीं कह सकता आपको कंफर्म होकर के कि यहाँ पे आपका बन रहा है, लेकिन फिर भी फिजिकल में होप नहीं छोड़नी चाहिए। नॉर्मलाइजेशन अगर होता है, हार्ड शिफ्ट आपका अगर रहता है दोस्तों, हार्ड शिफ्ट रहता है आपका, तो यहाँ पे आपको फ़ायदा मिल जाएगा, बट थोड़ा चांस कम है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। सर मेरे फिफ्टी फोर सही है यू पी से, तो फिफ्टी फोर यू पी से हैं आप विक्रांत यादव। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फिफ्टी प्लस है आपका, यू पी से है, तो आपका यहाँ पे अगर हार्ड शिफ्ट रहता है तो वहाँ पे चांसेस बन रहा है, क्योंकि यहाँ पे जोन का भी आपने कोई नाम नहीं दिया है, सो एग्जैक्ट तो नहीं बता सकता, बट फिफ्टी फोर है तो आपका यहाँ पे सेफ में है आप, आप फिजिकल की तैयारी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फोर्टी वन पटना, अब देखिए यहाँ पे अगर आपका फोर्टी फाइव तक रहता है, फोर्टी फाइव प्लस तक, तो मैं यहाँ पे कुछ कहता। अब फोर्टी फाइव प्लस अगर आपका होता, अगर हो जाता है अगर नॉर्मलाइजेशन के बाद, तो कुछ कहा जा सकता है, बट अभी थोड़ा आप डेंजर में हैं, एस टी में है उसके बाद भी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे देखिए बहुत काफ़ी लो हो जा रहा है आपको, फोर्टी वन फोर्टी काफ़ी कम है। तो इस हिसाब से मैं कह सकता हूँ कि आप सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक सेफ हैं, लेकिन eighty to eighty five percent तक सेफ आप नहीं हैं, ठीक है।
यहाँ पे देखिए एटी फोर्टी एट इनका आया है, बोल रहे हैं फोर्टी एट एस सी बेंगलुरु। तो बेंगलुरु में क्या होता है दोस्तों कि बेंगलुरु बहुत दूर होने की वजह से वहाँ पे बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं, जिसके वजह से वहाँ पे कट ऑफ उतना हाई नहीं जाता जितना एक्सपेक्ट किया जाता है। तो आपका यहाँ पे चांसेस बन रहा है दोस्तों, ऊपर से आप एस सी भी हैं तो यहाँ पे चांसेस बन रहा है, आप सेफ हैं बिल्कुल। आप फिजिकल की तैयारी हो गए कंफर्म होकर कीजिए पूरी तरह से, कोई दिक्कत नहीं है। बेंगलुरु में आपको अगर सीट की बात की जाए दोस्तों तो बेंगलुरु में आपको भी अच्छा खासा सीट है, दो हज़ार दो सौ तिरानवे है, कम नहीं है, ज़्यादा है, ठीक ठाक है मतलब। और यहाँ पर लगभग सात से आठ लाख लोगों ने अप्लाई किया था यहाँ पर भी। तो चलिए यहाँ पे उतना वो कहा जाता है कंपटीशन थोड़ा कम रहता है। तो यहाँ पे इन्होंने सवाल किया है कि उनचास सही है तेरह गलत। अब नीचे में देख लेते हैं। सर मेरा पैंतालीस ओ बी सी चंडीगढ़। अब देखिए चंडीगढ़ में क्या है कि सात हज़ार आठ सौ बत्तीस वैकेंसी है, ठीक है, काफ़ी अप्लाई भी काफ़ी फेमस जगह भी है। और यहाँ पे आपको अगर आप ओ बी सी से यहाँ पे फोर्टी फाइव बन रहा है तो आपको चांस है। और फिर भी दोस्तों अगर अप्लाई की बात की जाए तो सोशल साइट्स के मुताबिक यहाँ पे लगभग पच्चीस से छब्बीस लाख लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया था चंडीगढ़ में भी। और यहाँ पे बाईस से चौबीस हज़ार आपको फिजिकल में आराम से ले लेगा, बाईस से फिजिकल बाईस से चौबीस हज़ार तक। तो यहाँ पे चांसेस आपका बन रहा है, आपका फोर्टी फाइव है तो यहाँ पे हार्ड शिफ्ट रहता है तो कुछ और बढ़ भी जाएगा। और ऐसे भी आप दोस्तों सेफ हैं, चलिए आप फिजिकल की तैयारी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आपका पचासी परसेंट तक आपका चांसेस बन रहा है कि यहाँ पे हो जाएगा। अब चलिए नीचे में देखते हैं पचपन जनरल चंडीगढ़ जोन से क्या चांस है। अभी अभी दोस्तों मैंने बताया जैसा कि चंडीगढ़ में सात हज़ार आठ सौ बत्तीस वैकेंसी है और यहाँ पे पच्चीस से छब्बीस लाख लोग अप्लाई किए थे। और यहाँ पे फिजिकल में लगभग बाईस से चौबीस हज़ार तक तो लेगा ही आराम से। तो चंडीगढ़ में दोस्तों पचपन जनरल में है तो चांसेस है आपको सेवेंटी परसेंट तक, सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव तक। आप यहाँ पे आप फिजिकल की तैयारी करिए, सेफ हैं आप। हार्ड अगर शिफ्ट रहता है तो और थोड़ा बढ़ जाएगा, तो आप बिल्कुल कंफर्म हो जाइएगा। तो आप यहाँ पे फिजिकल की तैयारी कीजिए अगर आपका इतना आ रहा है तो। और यहाँ पे नीचे में देखिए घटता नहीं है कभी यार, मतलब कहने का मतलब है मैंने नॉर्मलाइजेशन को लेकर के कल वीडियो बनाया था जिसमें बोला था कि नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स कुछ घटते भी हैं कुछ बढ़ते भी हैं, लेकिन ज़्यादा चांस रहता है कि बढ़ता ही है। यही बात ये बोल रहे थे कि नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स घटता नहीं है। नीचे में देखते हैं आ, सर मेरा बयालीस इन सिकंदराबाद जोन से क्या सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे देखिए दिव्य लोक प्रधान जी, सिकंदराबाद आपको जोन पड़ जाता है, इसमें आपको छः हज़ार पाँच सौ तेईस लोग वैकेंसी अप्लाई किए थे यहाँ पे, सॉरी छः हज़ार पाँच सौ तेईस वैकेंसी थी सिकंदराबाद में। और यहाँ पे फिजिकल में अठारह से उन्नीस हज़ार लोगों को बुलाया जा सकता है और अप्लाई भी अच्छे खासे लोग किए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे फोर्टी टू बन रहा है आपका, तो आप सेफ उतने तो नहीं है बट आप फिजिकल कीजिए तैयारी। आप यहाँ पे फोर्टी फाइव प्लस हो जाता है तो कुछ कहा जा सकता है, यहाँ पे आप सेवेंटी परसेंट तक सेफ हैं, सेवेंटी प्लस तक। अब नीचे में देखिए इकतीस ओ बी सी सिकंदराबाद, भाई बहुत कम है, इकतीस है तो कुछ नहीं कहा जा सकता है, बट ये तो रेलवे डिसाइड करेगी जो भी करेगी, बट मुझे लगता है कि ये बहुत ही कम है इकतीस। अब देखिए आगे क्या होता है। हम देखिए नीचे इन्होंने अप्लाई यहाँ पे लिखा है कि मेरा इकतीस O B C P H physical handicapped. तो दोस्तों फिजिकल हैंडीकैप्ड ओ एच में मैं बता आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि इसमें कुछ नहीं कहा जा सकता। इसमें कभी कभी आपको क्वालिफाइंग मार्क्स जो होता है उस पर भी आपको सिलेक्शन हो जाता है। तो पी एच ओ एच वाले यहाँ पे होप बिल्कुल ना खोएं, उनका सिलेक्शन यहाँ पे कभी कभी हो जाता है कम कम से कम नंबर पर भी। तो चलिए आप होप मत खोइए, आप प्रिपरेशन कीजिए। नीचे में देखिए चंडीगढ़ में पैंतालीस है मेरे, तो चंडीगढ़ में मैंने बताया कि सात हज़ार आठ सौ बत्तीस है वैकेंसी, वहाँ पे आपको कंपटीशन भी अच्छा खासा होता है। और पैंतालीस से मुनवर खान, तो यहाँ पे देखिए आप लगभग पचहत्तर परसेंट तक यहाँ पे आप सेफ हैं। आप फिजिकल की तैयारी आप कीजिए, कोई उसमें वो मत कीजिए, फिजिकल की तैयारी में लगे रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अगर आपका हार्ड शिफ्ट पाया जाता है तो थोड़ा सा आपका यहाँ पे बढ़ा भी दिया जाएगा, ठीक है। एक्यूरेसी अगर आपका होता है तो ज़्यादा बेटर रहता है, एक्यूरेसी बहुत मायने रखता है दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन में एक्यूरेसी भी बहुत मायने रखता है। यहाँ पर देखिए कोलकाता जोन ओ बी सी उनसठ, तो कोलकाता की मैंने दोस्तों अभी बताई नहीं है। कोलकाता में लगभग दो हज़ार तीन सौ सड़सठ के करीब में आपको यहाँ पे वैकेंसी थी। और यहाँ पे भी दोस्तों जो अप्लाई करते हैं दोस्तों अच्छे खासे लोग अप्लाई करते हैं, काफ़ी अप्लाई करते हैं। थोड़ी सी यहाँ पे हाई Cutoff जाने के चांस है, लेकिन आपका नंबर भी अच्छा खासा है, फिफ्टी नाइन है, इसलिए यहाँ पे आप सेफ हैं बिल्कुल। आप फिजिकल की तैयारी कीजिए। अब नीचे में देखिए मेरा नहीं होगा, तो भाई होप मत खोइए आप, क्यों नहीं होगा, आपने तैयारी किया है तो ज़रूर होगा दोस्तों। यहाँ पर देखिए सर मेरा एस टी थर्टी है, रिजल्ट बनेगा। यहाँ पे इन्होंने जोन तो नहीं बताया, बट मैं बात बता देना चाहता हूँ कि थर्टी प्लस आप एस टी से हैं, फिर भी दोस्तों थर्टी पे मुझे नहीं लगता, यहाँ पे बहुत कम, लगभग fifty five to sixty percent तक चांस बनता है, इससे ज़्यादा नहीं बनता है कि आपका होगा। अब बाय the way आप देखिए यहाँ पे फिजिकल की तैयारी वैसे कीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं है फिर भी, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है थर्टी पे तो नहीं होगा। अब देखिए क्या होता है। बट यहाँ पे देखिए sir forty eight correct, sixteen wrong, six question ignored by R R B. Ignore जो क्वेश्चन किया गया वो रेलवे देखिए अब डिसाइड करेगी उसका क्या करना है क्या नहीं करना है। अभी हम लोग अपने से कुछ भी बोले तो उसका कोई मायने नहीं निकलता है। बट फोर्टी एट है आपका अगर करेक्ट, तो यहाँ पे ओ बी सी से हैं तो आप करते रहिए, तैयारी कीजिए। एक्यूरेसी अगर आपने रखा होगा तो नॉर्मलाइजेशन में आपका मार्क्स यहाँ पे बढ़ जाएगा, तो आप सेफ जोन में चले जाएंगे। तो फिजिकल में आप लगे रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब नीचे में देखिए मेरा बयालीस से गुवाहाटी से एस टी, तो दोस्तों गुवाहाटी का हमने अभी तक नहीं बताया दोस्तों। गुवाहाटी में क्या है कि दो हज़ार पाँच सौ सतहत्तर आपका सीट है और यहाँ पे भी दोस्तों आठ से नौ लाख लोगों ने अप्लाई किया है। तो यहाँ पे चांसेस जो है, अब देखिए यहाँ पे आपको आठ हज़ार तक लगभग ले लेगा आपको गुवाहाटी में फिजिकल मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे जो सीट है दोस्तों वो दो हज़ार पाँच सौ करीब है। तो आपका अगर एस टी से फोर्टी टू है तो आप यहाँ पे सेफ में है, आप फिजिकल में कीजिए तैयारी। एक्यूरेसी अच्छा रखे होंगे तो आपका यहाँ पे आ, निकल सकता है, में भी हो सकता है कुछ भी। तो यहाँ पे आगे तो रेलवे डिसाइड करेगी, बट यहाँ पे थोड़ा चांस कम है, बट आप करते रहिए। फोर्टी फाइव रहता तो यहाँ पे अब ज़्यादा कन्फर्म हम रहते।
ज़्यादा कन्फर्म होकर हम बोलते हैं। यहाँ पे देखिए मेरे पैंतालीस से अजमेर, क्या होगा जनरल में? तो देखिए पैंतालीस है और आप हैं अजमेर से, तो अजमेर का क्या सीन है दोस्तों कि अजमेर में आपको अजमेर के कुछ लड़के जो होते हैं वो अहमदाबाद तरफ भी चले जाते हैं, चंडीगढ़ भी जा कर के अप्लाई कर देते हैं। तो पैंतालीस है, जनरल से हैं, तो यहाँ पे आप सेफ स्कोर में दोस्तों, सेफ हैं, कोई वो दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे थोड़ा सा और ज़्यादा रहता है तो मॉडरेट, वैसे तो यहाँ पे जो कट ऑफ रहता है वो मॉडरेट ही रहता है, कोई ज़्यादा नहीं जाएगा। वैसे दस से ग्यारह लाख लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया था और यहाँ पे बाईस से चौबीस हज़ार लगभग आपको लेगा यहाँ पे फिजिकल में। तो आप फिजिकल की तैयारी कीजिए। यहाँ पे अगर देखते हैं नॉर्मलाइजेशन होता है तो थोड़ा और बढ़ जाएगा आपका, यहाँ पे प्लस हो जाता है तो आप और ज़्यादा सेफ स्कोर में चले जाइएगा। बट यहाँ पे आपको सेवेंटी टू एट्टी परसेंट तक हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे आप सेफ हैं, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे चूंकि आप जनरल से भी हैं तो आप सेवेंटी टू आपको एट्टी परसेंट तक चांस बनता है यहाँ पे। तो आप फिजिकल में लगे रहिए, फिजिकल में होप मत खोइए। और यहाँ पे देखिए इकतीस गोरखपुर ओ बी सी कोई चांस है। गोरखपुर का दोस्तों क्या सीन है कि गोरखपुर में बहुत सारे लड़के पटना से भी अप्लाई कर देते हैं, यू पी के नज़दीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा कट ऑफ गोरखपुर में आपका अगर बताएं यहाँ पे वैकेंसी के तो तीन हज़ार तीन सौ तीन हज़ार तीन सौ अट्ठासी थी यहाँ पे, और यहाँ पे लगभग नौ से दस लाख लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया था। तो यहाँ पे ओ बी सी से आप हैं तो मुझे नहीं लगता चांसेस ज़्यादा हैं, बट यहाँ पे मैं ये नहीं कह सकता कि आपका नहीं होगा, क्योंकि देखिए अब कुछ कहा नहीं जा सकता है, बट थोड़ा नंबर कम है, आपका सिक्सटी परसेंट चांस बन रहा है, उससे ज़्यादा नहीं बन रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं। मुंबई जनरल फोर्टी वन, तो यहाँ पे देखिए मुंबई से आपने अप्लाई किया तो मुंबई में बहुत लोग नहीं जा पाते हैं दूर होने की वजह से यहाँ पे, लेकिन फ्लक्चुएट करता है, कभी ज़्यादा होता है कटअप, कभी कम होता है। तो देखिए यहाँ पे वैकेंसी भी अच्छी खासी थी, चार हज़ार छः सौ पच्चीस के करीब में थी, चार हज़ार छः सौ पच्चीस यहाँ पे थी, और पंद्रह से सोलह लाख लोगों ने इस बार अप्लाई कर दिया था। पिछली बार दोस्तों थोड़े कम किए थे, लेकिन इस बार अप्लाई जो किए थे लगभग सोशल साइट्स की रिपोर्ट के मुताबिक पंद्रह से सोलह लाख लोगों ने अप्लाई किया था, सोशल साइट्स पे रिपोर्ट आ रही थी। और यहाँ पे चौदह हज़ार तेरह से चौदह हज़ार तक लोग लगभग फिजिकल में ले सकता है। तो आप जनरल से फोर्टी वन है तो अब यहाँ पे चांसेस थोड़ा बन ज़्यादा तो नहीं बन रहा है दोस्तों, बट आपको हम ये बोल सकते हैं कि आपको sixty five to seventy percent तक चांस है। देखिए क्या होता है अब आगे, वो तो रेलवे डिसाइड करेगी, बट उतना चांस नहीं बन रहा है, बट आप फिजिकल में लगे रहिए, क्योंकि यहाँ पे फोर्टी फाइव रहता है, फोर्टी फाइव प्लस तो मैं कुछ बोल सकता था। चलिए दोस्तों यही था। अगर आपका यहाँ पे कमेंट नहीं आया तो उसके लिए I am really sorry, और मैं कोशिश करूँगा कि इस बार अगर आपका कोई कमेंट आता है तो उसका रिप्लाई करूँ, आपको बताने की कोशिश करूँ। तो दोस्तों अगर आपका फोर्टी फाइव प्लस है तो आप फिजिकल में लगे रहिए, क्योंकि एक्यूरेसी अगर आपने अच्छा रखा होगा और तो वहाँ पे चांसेस बन रहा है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन वगैरह भी होगा, नॉर्मलाइजेशन में एक्यूरेसी बहुत मायने रखता है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जय हिंद।